आप सब बहुत अच्छे होंगे और अपनी प्रपरेशन जो आपकी यात्रा है आपके लक्ष तरफ आपको ले चाहती है उस पर अनवरत रूप से आगे पढ़ रहे होंगे आप सभी का सबागत है एडूकेमी के इस प्रेटफॉर्म पर यानि किस यूट्यूब चैनल पर मेर बात करते हैं आज के अपने इस सेशन की जहां पर हम बात करते हैं कुछ चोटी चोटी मगर मोटी बातों की यानि हम बात करते हैं कुछ ऐसे टॉपिक्स की जो बहुत परिशान करते हैं हमें एक्जाम में कितनी किताबें पढ़ ली हमने कितना रट लिया हमने बहुत फिर भी आज पढ़ा कल भूल गए हम चीज़ों को तो इन सब को एक साथ समेट कर आपकी समझस्या का समाधान करने के लिए एक बार फिर से मैं आपके साथ हूँ परियावाची जी हाँ आपके सामने स्क्रीन पर दिख रही होगी परियावाची तो परियावाची के बारे में हम लोग बात करने वाले हैं यानि कैसे तयार करें एक बड़ा प्रश्न है हम सबी के सामने कैसे तयार करें परियावाची को अखिर कौन से तरीके हो सकते हैं जिनको हम लोग यूज करें और हम जो पढ़ें वो सब्याद हो जाए हमें क्योंकि याद करना सबसे बड़ी समस् प्रियोग करने वाला हूँ जो मैंने पिछले कई सालों से बहुत सारे बच्चों के साथ प्रियोग किया है और ये सफल रही है छोटी छोटी चीजों को इंटर कनेक्ट करके अगर हम चीजों को पढ़ें तो हमें बहुत अच्छे से याद हुचाता है आज हम वही करने वाले हैं और वही आपके साथ सीखने वाले सिखाने वाले हैं चलिए तो शिर्वात करते हैं आज ही अपने इस सेशन की जिसमें आपको हम परयावाची के शब्दों को बिना रटे कैसे याद करते हैं आपको बताएंगे हम कुछ शब्दों पर प्रयोग करके दिखाएंगे आप बाकी कीजिएगा और फिर मुझे कमेंट बॉक्स में बताएगा कि कैसा रहा शेशन और यह जो मैंने आपको आज तरीका बताया है यह कैसा रहा अब इस पर आगे चलने से पहले आपको हम एक शुरू करते हैं तो जो यहां से चीजें शुरुआत होती है वो शुरुआत से लेकर लगबग हाफ पेज तक और अगर मां परयावाची की बात करूं यहां शब्द के बाद एक शब्द के बाद कई सारे परयावाची होते हैं तो इन में से कुछ-कुछ यह तो हमें याद रहे जाते हैं लेकिन जैसे जैसे हम page पर आगे बढ़ते जाते हैं हमारी याददास थोड़ी सी कमजोर होती जाती है और हम नीचे वाले जो content है या इधर वाले जो content है इनको हम भूलते जाते हैं ऐसा होता है कि नहीं आपके साथ, आप देखे, जहां से आप शुरुआत करते हैं, पहला चैप्टर आपको बड़ा सही तरीके से आज होता है, लेकिन अगले चैप्टर पर जैसे जाते हैं, हम धीरे धीरे उसकी चीज़ें कम होती जाती हैं, यानि कि हमारे मेमरी में वो चीज़ें ग्रैब होना कम हो जाती हैं, कुछ दिनों बाद जब हम से पूछा जाता है, तो हम उसको तो बहुत अच्छे से बता सकते हैं, जो सबसे पहले पढ़ाता हमें, शुरुआत में, फूरी एनरजी, पूरी जील, इन्थुजियासम, और इसे सब चीज़ों के साथ पढ़ते हैं, लेकिन जैसे जैसे हमारा इंट्रेस्ट, हमारे एनरजी डाउन होती जाती है, वैसे वैसे चीज़ों पर हम कंसंट्रेशन कम करते हैं, और वहाँ पर हम चीज़ों को लास करते जाते हैं, उतना हम हार्ड वर्क तो करते हैं, टाइम उतना ही दे रहे हैं, बस उस time का जो outcome है वो हमें कम मिल पा रहा है क्या आपके साथ भी ऐसा ही होता है तो अगर ऐसा होता है तो एक काम करिए अगली बार से आप यहां से पढ़ रहा है दूसरी बार यहां से पढ़िए तीसरी बार फिर यहां उपर से पढ़िए चौती बार यहां नीचे से पढ़ना चैलिए, अब हम क्या करने वाले हैं आज, बेसिकली अगर जो मैंने भी बताया पेच पे, अगर ऐसा है, तो आपको हर शब्द की कुछ शब्द, कुछ परियावची शब्द याद वोते होंगे, और कुछ नहीं याद होते होंगे, सब्वोस करो कि एक परियावची शब्द ह यह तो कैसे ट्रिक बनाएगे तो पानी की परियावाची अब अगर पानी की परियावाची मैं मान लो मैं आपसे 15 की बात करूं कि 15 परियावाची तो आपको कि सरजी 15 तो नहीं लेकिन हाँ कम से कम 4-5 तो याद ही है और अमूमन ऐसा सब के साथ होता है कि हमें शब्दों के जो सनानिनस है यानि कि परयावाची शब्द है वो कोई शब्द अगर आप पूछोगे हमसे पूछोगे तो लंग बग दो तीन हम बता ले जाएंगे उसके बाद फिर मटागना शुरूरू हो जाते हैं क्या ये भी मैं सच कह रहा हूँ अगर मैं कह रहा हूँ तो कमेंट बॉक्स से मुझे बताईए है कि यस सर आप बिल्कुल सही कह रहे है तो हम उसकी बात ही नहीं करेंगे जो आपको याद नहीं हो पाया हम आज उसकी बात करने वाले हैं जो आपको याद हो चुका है तो पानी की कौन-कौन सी परियावाची याद हुई है जरा कमेंट बॉक्स से मुझे बता दीचे कि कौन सी कौमन परियावाची याद है आप कहोगे कि सर जी जल याद है हमें पानी याद है हमें नीर याद है हमें हमें तोय याद है हमें अम्बू याद है ठीके नहीं यह शब्द पूछे आपसे जो आपको लगता है कि सर ये हमें आसानी से याद है और मैंने शब्द भी बोलिया जो आपको एकदम आसानी से याद होगा लगबग हम मान सकते हैं कि 70 सिप 70 प्रतिस्प के आसपास लोगों को इस शब्द के कम से कम 4-5 तो याद ही होंगे हम किसी ऐस अब हम इसी पर प्रयोग करने वाले हैं एक काम करते हैं क्या कुछ ऐसा हो सकता है कि हम अगर पानी की परियावाची जो हमें याद है इसी से कुछ नई परियावाची बनाने की कोशिश करें मैंने कहाना कि छोटी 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 चीज़ों को जोड़ कर, कुछ छोटी छोटी कहानियों को जोड़ कर अगर हम याद करने कोशिश करें अगर हम नए शब्दों को बनाएं तो वो हमें कभी भूलेंगे नहीं और यही हमें करना है अगर हमने ये काम कर लिया जैसे हम सपोस्ट करूँ कि पानी की परियावाची से किसकी बना सकते हैं तो पानी से संबंद रखने वाले कुछ शब्द के नाम बताएं जिनका तो अगर हमें आपसे पूछू यहां पर कि एक बात बताओ मुझे चलिए पानी की पानी से संबंद रखने वाले वो कौन-कौन से हैं जिनकी परियावाची हमसे प्रचाओं पूछी जाती है तो आपका उत्तर होगा चलिए आप लोग कमेंड करके मुझे बताइए आपका उ पानी बरसाता है ना बादल आप कह सकते हो सर्जी समुद्र में भी तो पानी होता है तो समुद्र तो पानी से संबंद रखता है ना बिल्कुल सही बात है बात तो बिल्कुल सही करी आपने आप कह सकते हो सर्जी मचली की परियावाची पूछ ली जाती कभी-कभी और मचल अगर कमल के मानलो सपोस करो कि हमें 12 प्रयावाची शब्दों को यारा करने हैं और हमने इस पानी की प्रयावाची से 10 शब्द या 7 शब्द भी बना लिए तो कम से कम ये शाथ शब्दों हमें पढ़ने नहीं पढ़ेंगे seven words तो हमें याद रटने नहीं पड़ेंगे ये तो guarantee है यानि हमारा जो work है वो थोड़ासा कम हो रहा है और हो सकता है इसी से कहीं कुछ पूछ लिया जाए तो हमें बिना effort बिना गलती किये हमें accuracy के साथ हम उत्तर भी दे सकते हैं ठीक है अब चलिए हम दिखाते हैं आपको जा आनी रहे तो पानी की कुछ पर्यावाची शब्दों की बात करते हैं जिसमें पाथ अंब आब उदक अप जीवन सलिल पाय मेह पुष्प जल वारी नीर तोय अंब उदक अब आपके हिसाब से चलेंगे ये तो हो गए पानी की कुछ पर्यावाची जो important है जो पूछी जात हैं याद नहीं होती है याद हुआ है लेकिन हमें 5-6 शब्द आते हैं बस कोई बात नहीं आपने जो कमेंट बॉक्स में लिखे हैं उन में से हम निकलते हैं तो हमने जल वारी नीर तोय अंब उदक इतना तो याद है ने सबको ये तो याद है चलिए अब इसी से हम इसी प पर आपका जो एक तरीका है वो हम सिखाने वाले तो हमने क्या किया कि अब एक बात बताओ हमारे मन में एक जहन में एक बात होती है कि पानी कहां से आता है बादल क्या करते है पानी बरसाते है बादल क्या होता है बादल पानी बरसाते है अब चुकि फिजिक्स क्या कहता है जोगरफी क्या कहती है उससे हमें लेना देना नहीं है हमें केवल अपना काम करना है हमारा काम है कि हम कैसे आसानी से इन चीजों को याद कर ले ये important है हमारे लिए पानी की परियावाची में द या धर ये जोड़ दीजे जो बनेगा वो बादल का परियावाची ही होगा जैसे अमबुद अमबु मतलब पानी होता है यहाँ पे देखो लिखा हुआ है और द जोड़ दिया अमबुद मतलब बादल धर जोड़ दिया, अम्बुधर, अम्बुधर मतलब बादल, तोय मतलब पानी होता है, धर जोड़ दिया, जल मतलब पानी होता है, जलद दर जोड़ दिया, धर जोड़ दिया, जल धर बन दिया, वारि का मतलब पानी होता है, वारिद जोड़ दिया, वारिधर हो गया, नीर ग्यारा शब्द आप केवल पानी की पर्यावाची याद करके उसमें दा या धर जोड़कर बना सकते हो और इसी ग्यारा वैसे आपसे पूछ लिया जाएगा तो आप आराम से उत्तर दे लोग बिना किसी एफर्ट के उत्तर दे लोगे तरीका सही लग रहा है आपको मुझे क कमल का क्या होता है पर्यावाची नीरज होता है नीर मतलब पानी जा जोड़ दिया यानि पानी की पर्यावाची में अगर हम जा जोड़ दें तो जो हमें निकल के आएगा शब्द वो कमल निकल आएगा जैसे देखो नीरज नीर मतलब पानी जा जोड़ दिया पयो मतलब पानी जा-ज़ोर दिया, आब मतलब पानी जा जोर दिया, पंकम्तलब पीज़ लगोता है, तो यहां पे हो गया, अमो, पानी ज़, वारी पानी ज़, ठीक़ा है, ये इतने सारे extensive हमने यहां बहुत बार पूचा है, सारंग तो ऐसे समा अनिकार्थी है, सारंग का मतलब बहुत होता है, बादल भी होता है, कमल भी होता है, इरन भी होता है, बहुत सारे होते है, भवरा भी होता है, तो सारंग इसका नाम भी है, सरसीज सत्दल इसका अपना नाम, अरविंद इसका अपन पदम जानते ही है कमल न, इसे लिए पदमा बोनते हैं रक्ष मीजी को, ठीक है? तो ये आपको समझ में आ रहा है कि पानी की परियावाची से ही हम ये सब कीज़ें बना रहे हैं, अचा समुद्र भी बना ले समुद्र की परियावाची कैसे बनेगी आप एक काम करो चुकि पानी की मातरा बहुत ज़ादा होती है समुद्र बहुत ज़ादा विशाल तो पानी की बातरा को बढ़ा लेते हैं हम निधी शब्द को जोड़ते हैं यहांपे जल मतलब पानी धी जोड़िया जलदी पयो मतलब पानी धी जोड़िया पयो धी वाही मतलब पानी धी जोड़िया वारिधी उदक मतलब पानी धी जोड़िया उदधी तेके नीर मतलब पानी निधी जोड़िया नीर निधी पयो निधी तेके नीरधी जलधी यह सब क्या है इतने सारे नाम बन जा रहें, बाकी कुछ इसके अपने हैं, जिसे रत्नाकर, रत्नाकर, आकर का मतलब होता है खान, और समुद्र में क्या होती है, समुद्र में रत्नों, रत्नों की खान, कौन सा होता है, समुद्र, रत्नाकर, वरुनाले, वरुन का घर है, मकराले है, तो एस्वर जब रफने अंतिम समय में कहा शायता है भगवान की पास जाता है, तो नदिया अपने अंतिम समय में कहा शायती है, समुद्र के पास, यानि एक कहानी यह अईसा कुछ है नहीं हम किवल एक छोड़ी-छोड़ी कहानिया गढ़ रहे हैं ताकि आपके दिमाग में इस शब्द को बढ़ा सके आगे चलती कभी नहीं भूलोगे आप इतना कहानी को सेट कर लो कि इस सुर के पड़ता है तो अगर नदιयां अंति कहान जाती है अपने समंदर के पास तो नदियों का भगवान कौन समंदर यानि नदीश कौन समंदर अभ इक छोटी से कहानी दिमाग में फिक्स हो तो जब जीवन ही उसका पानी है तो पानी की परियावाची में जीवन क्यों नहीं जोड़ रहे हैं? अगर हम पानी की परियावाची में जीवन जोड़ दें तो जो शब्द बनेगा वो मचली के लिए ही बनेगा. चाहे वो जल जीवन हो, निल जीवन हो, वारी जीवन हो, अम्ब जीवन हो, तोय जीवन हो, मीन, मच, सफरी, मकर ये इसके अपने नाम है, असान है, नाव भी पानी में चलती है, हम रड़कों पर जाते हैं, सामान लेकर जाते हैं, तो हमेरे वाहन का काम कौन करता है, गाड़ वाहन जोड़ दे, तो क्या हो जाएगा नीरियान, तोयवाहन, वारिवाहन नौका, तरडी, जलयान जलपात्र कुछ शब्द आराम से बना सकते हैं यानि ये हमारे लिए एक बड़ा हेल्प है कि हम चीजों को आसानी से याद कर सकते हैं पानी में ही नहीं, आकाश की परियावाची क्या होता है, नभ गगन देव तारापत उषकर अब्र अंबर व्योम अनन्त आसमान अंतरिक्ष सून्य आस आकाश की परियावाची याद है हमें कुछ याद होगी चलो कोई बात नहीं, आकाश में पक्षी भी तोड़ते हैं तो पक्षी आकास में उड़ते हैं तो हम क्या कह सकते हैं नभुचर, गगन चर, अंबर चर, वेउम चर, खेचर बना सकते हैं नहीं बना सकते हैं यही तो करना है हमें हम ऐसे अगर चीज़ों को interconnect करते हुए पढ़ाई करें इंटर रिलेट करते हुए बनाएं नए शब्दों को और पढ़ाई करें तो मुझे लगता है कि रटने की जरूरत नहीं पड़ेगी हमें रटने की आवश्यक्ता नहीं पड़ेगी तो हमको चीज़ें याद रहेंगी और परिक्षा के टाइम पे हमारे दिमाग में चीज़ें कंठस्त हो जाएंगी याद हो जाएंगी तो कोशिश कीजएगा कि इस तरीकों को अपनाईएगा अगर आप इस तरीकों को अपनाते हैं तो मेरा भरोसा है कि आप बहुत सारे अचाराँ कि साहिगे और stories शराइगी और आने वाली परिक्षां में रटने वारी प्रक्रिया से कम से कम कुछ percent टुक्त को लिजात मिलगी मैं hundred percent नहीं कर रहा हूँ लेकिन फिरभी कह रहा हूँ कि कुछ percent तक आहीं more than 50% इसके अलाम और में बहुत सारे तरीके होते हैं हर तरीके को मिलाके लगाएंगे guarantee है हमारे परिक्षा में काम आने वाले शब्दों को तो हम आराम से पहचान लेंगे और हमारा उद्दिश क्या है exam qualify करना ना जो हमें परियाब आची पर PhD करना होगा तो हम देखेंगे तब करना है लेकि अभी तो हमें सब इतना काम चलाना है कि हमारे परिक्षा में आने वाले शब्दों हमें याद हो जाएं और हम सही उत्तर देकर सही नंबर ले आएं इतना ही तो हमें चाहिए तो ये तरीका आपको कैसा लगा हमें बताईएगा कमेंट बॉक्स में और हाँ इस पर आगे भी प्रैक्टिस करते रहिएगा ताकि ये प्रैक्टिस आपकी बनी रहे और ठेर सारे शब्द आपको याद हो जाए तो इस तरीके के साथ उमीद है कि आपको ये पसंद आएगा और पसंद आए तो वीडियो को शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों तक और इससे कमेंट करके मुझे बताईएगा कि कैसा लगा थांकियू सो मच फिर से मिलता हूँ मैं एक नई तरीके के साथ नए ट्रिक के साथ नए चैप्टर के साथ जै हिन्द